आईए दोस्तो आज मैं आपको लेकर जाऊंगा राजस्वरी का गाउं जाने में कितना परसाणी का सामना करना पड़ता है आज मैं इस वीडियो के मादम से दिखाऊंगा आईए देखते हैं अपिर नमस्कार दोस्तो चतिज गड़ के अबूजमार जंगल किसने नाम नहीं सुना होगा आईए दोस्तो आज मैं आपको लेकर जाऊंगा चतिज गड़ के अबूजमार अंधरोणी छेतर पर जहां आज भी आपको लाइट इसकूल सड़क ऐसे सुईधा आपको वहां देखने को कोहीं नहीं मिलेगा तो देख सकते हैं कि गाउं में हम जा रहे हैं गाउं में जाने के लिए आपको ऐसे रास्ता से आपको गुजरना पड़ेगा कि अधर कर आश्ता ही तो भाई बर खतरा रास्ता है यार अब यहां बारिस हुआ तो बारिस में यहां का रास्ता जो है पूरव बंद हो गया पूल था यकूल भी बंद हो गया है अब चारों तरप से के दढ़ जाने रहे हैं को भाई तो इस पर जाही नहीं सकता है यहां से च्ट-पांच किलोमीटर पूरो जंगल लबूज मार के जंगल में अभी और यहां तो बाइक जाही नहीं सकता है तो पहां से जाना है अब उसका कुछ दिवार देख रहे हैं जिए अब यह बता रहा है कि यहां कितना गहर है क्योंकि मेरे कुलोगर यहां से पूरा रेतिली जगह है बाइक चला जाएगा कि अब यहां कि अब यहां कि अब यहां कि नर्दी का जो लहर पानी का लाहर बहुत ही ज्यादा है मेरे को लगता है कि इस बार अब गाड़ी नहीं जा पाएगा कि अब तेन लोग को इन लोग को बंडिंग रहेगा तीन लोग एक सांथ ही आएगे थाकि बहुत दूसर्ण साहरी में आ रहे हैं पूरा मेरा पैन्ट पूर बिग गया चलो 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 दादर जी एक गार है वो जी ओ भाई साब पूरा पैन्ट गया पूरा बिग गया पसीना में पूरा हलक खाब हो गया अभी तो लगभग एक किलोमेटर आये हैं इन चार किलोमेटर और पैदा जाना पड़ेगा देखो क्या कर रही है तो इधार घर की छबाई कर रही है यह कैसे राजेस्वरी के बहान हो हमारा हिंदी भासा ने समझते हैं लगोंदी यह आता है लोको यह राजेस्वरी का घर यह राजेस्वरी के झाल झाल